Hello friends, welcome to Indian study. Indian study पर आपका स्वागत है। दोस्तों, जैसा कि आप सभी लोग जानते हैं, Up Jail Warder और फायरमैन की जो एग्जाम डेट है वो 19 और 20 दिसंबर बिल्कुल कंफर्म कर दी गई है कि 19 और 20 दिसंबर को आपका एग्जाम होगा ऑफलाइन माध्यम से। और दोस्तों, मैं आपको बता दूं, ये हिंदी का 100 यानी कि 100वां टेस्ट है। तो आप सभी लोग जान सकते हैं कि मैं आप लोगों को रेगुलर तैयारी करवा रहा हूं, ठीक है। तो दोस्तों, मैं आप लोगों से यही कहना चाहूँगा कि आपको इस वीडियो में कुछ भी अच्छा लगे तो प्लीज़ दोस्तों वीडियो को 500 लाइक तक जरूर पहुंचाना, क्योंकि आपके एक लाइक से ही मुझे इतना मोटिवेशन मिलता है कि आगे इससे अच्छे और इंटरेस्टिंग कोर्स मैं आप लोगों को प्रोवाइड करवा सकूँ, ठीक है। और अब आप अपनी जो स्ट्रेटजी, स्ट्रेटजी जो है वो रणनीति तो आप बना लीजिए कि आपको इन 3 महीनों में किस तरीके से स्टडी करना है ताकि हम Up Jail Warder के एग्जाम में एक सी-, सीट अपनी सुनिश्चित कर सकें। तो आप सभी लोग ध्यान दीजिए, ठीक है। तो फिलहाल तो पहला क्वेश्चन आपके सामने ये है। अब रात के 9 बजे भी एक वीडियो आने वाली है। अब मैं सोच रहा हूँ कि आगे से एक हफ्ते बाद मैं सारी वीडियोस आपको लाइव लिया करूँगा, ठीक है ना। तो हिंदी साहित्य के पहले इतिहास लेखक कौन है? है हिंदी साहित्य के पहले इतिहास वाले लेखक कौन है? तो आपका सही आंसर हो जाएगा गारसा दी तासी, यानी कि इस क्वेश्चन का चौथा ऑप्शन आपका बिल्कुल करेक्ट है। नेक्स्ट क्वेश्चन, कबीर वाणी के डिटेक्टर थे, यह कथन किसका है? तो ये जो कथन है ना, ये किस आलोचक का है? तो आपका सही आंसर हो जाएगा हजारी प्रसाद द्विवेदी। चौथा ऑप्शन आपका बिल्कुल करेक्ट है। साहित्य दर्पण किसकी कृति है? जल्दी बताइए, साहित्य दर्पण किसकी कृति है? तो साहित्य दर्पण किसकी कृति है? तो आपका सही आंसर हो जाएगा विश्वनाथ की। पहला ही ऑप्शन करेक्ट। निम्नलिखित में से कंठ ध्वनियां कौन सी हैं? अगर आपको पता है कि कंठ से कौन सा वर्ग बोला जाता है तो आप आसानी से बता सकते हैं। जो का वर्ग है पूरा कंठ से बोला जाता है, का का गा गा णा। तो का और खा जो है ये कंठ ध्वनियां हैं। स्त्रीलिंग शब्द का चयन कीजिए, कौन सा शब्द जो है वो स्त्रीलिंग शब्द है? क्वेश्चन नंबर 10, जल्दी बताइए। कुटिया, कुटिया शब्द जो है वो एक स्त्रीलिंग शब्द है। तीसरा ऑप्शन आपका बिल्कुल करेक्ट। कौन सी संज्ञा भाववाचक संज्ञा नहीं है? जल्दी बताओ। भलाई, पढ़ाई, सुंदर और अपनापन। तो इसमें आप सभी लोग जानते हैं सुंदर ये एक गुणवाचक संज्ञा है, ना कि भाववाचक संज्ञा। तो तीसरा ऑप्शन आपका बिल्कुल करेक्ट। निम्नलिखित में से कारक पहचानिए। हे प्रभु मेरी इच्छा पूर्ण करो, तो आप सभी लोग जानते हैं और 50 बार मैं आपको बता चुका हूं, आपको अगर डंडा बिंदी दिख जाए किसी भी वाक्य में और कारक पहचानने वाली बात आपसे कहे तो आप आंख बंद करके संबोधन कारक लगा देना। तो तीसरा ऑप्शन आपका बिल्कुल करेक्ट है, ठीक है ना।
नेक्स्ट क्वेश्चन, निम्नलिखित में से कौन सा शब्द कृदंत है? जल्दी बताइए कौन सा शब्द जो है वो कृदंत शब्द है? तो आपका जो सही आंसर हो जाएगा वह हो जाएगा आपका भिड़त। दूसरा ऑप्शन आपका बिल्कुल करेक्ट हो जाएगा। नेक्स्ट क्वेश्चन, काव्य के आस्वादन से जो आनंद प्राप्त होता है उसको हम क्या कहते हैं? तो उनको हम क्या कहते हैं? तो आपका जो सही आंसर होगा वह क्या हो जाएगा? उनको हम कहते हैं रस। चौथा ऑप्शन आपका बिल्कुल करेक्ट क्या हो जाएगा? क्या हो जाएगा? चौथा ऑप्शन आपका बिल्कुल करेक्ट हो जाएगा। काव्य के आस्वादन से जो आनंद प्राप्त होता है उसको रस कहते हैं, और जो आभूषण की वेशभूषा बताता है उसको अलंकार कहते हैं। तो ये भी आपसे कभी-कभी पूछ लिया जाता है, तो आपको पता होना चाहिए। निम्नलिखित में से विशेषण शब्द का चयन कीजिए। कौन सा शब्द विशेषण शब्द है? जल्दी बताओ कौन सा शब्द विशेषण शब्द है? पैतृक। पैतृक शब्द जो है वो एक विशेषण शब्द है। चौथा ऑप्शन आपका बिल्कुल करेक्ट है। इपसित का विलोम शब्द बताइए। इपसित का विलोम शब्द बताइए। तो इपसित का विलोम शब्द क्या हो जाएगा? अनीपसित। दूसरा ऑप्शन आपका बिल्कुल करेक्ट है बच्चों। कौन सा? दूसरा ऑप्शन। सहचार्य शब्द का विलोम शब्द क्या होगा? सहचार्य शब्द का या सहचर्य शब्द का विलोम शब्द क्या होगा? तो आपका सही आंसर हो जाएगा अलगाव। चौथा ऑप्शन आपका बिल्कुल करेक्ट क्या हो जाएगा? अलगाव। चौथा ऑप्शन आपका बिल्कुल करेक्ट हो जाएगा, ठीक है ना। नेक्स्ट क्वेश्चन की तरफ चले। अनेकार्थी शब्द अब्ज के गलत विकल्प का चयन कीजिए। अब्ज का गलत विकल्प बताइए। तो आपका सही आंसर क्या हो जाएगा? अब्ज का गलत विकल्प, तो आपका सही आंसर हो जाएगा मेघ, यानी कि तीसरा ऑप्शन जो है वो आपका बिल्कुल क्या हो जाएगा? करेक्ट हो जाएगा, ठीक है ना। नेक्स्ट क्वेश्चन की तरफ चलें। नेक्स्ट क्वेश्चन, निम्नलिखित में से एक का अर्थ पतवार है, तो किसका अर्थ जो है वो पतवार होता है? जल्दी बताइए। पतवार भी है, यानी कि उसका अर्थ और कुछ भी होता है लेकिन पतवार भी होता। तो आपका सही आंसर हो जाएगा ऑप्शन नंबर बी, कण। कण का अर्थ क्या होता है? पतवार। तो आप इसको ध्यान रखना, ठीक है ना। नेक्स्ट क्वेश्चन की तरफ चलें। नेक्स्ट क्वेश्चन है आपका, बेसिकली देखा जाए जो कर्णधार होता है वो होता है पतवार का पर्यायवाची, ठीक है ना। लेकिन दोस्तों अब ऑप्शंस में दिया नहीं है तो प्रायोरिटी आप इसी को देंगे, ठीक है। भ्रमर के लिए शब्द पर्यायवाची बताइए। भ्रमण के लिए पर्यायवाची शब्द, तो भ्रमर के लिए पर्यायवाची शब्द क्या हो जाएगा? तो आपका सही आंसर हो जाएगा भृंग, यानी कि इस क्वेश्चन का पहला ही ऑप्शन आपका बिल्कुल करेक्ट है। कौन सा विष्णु का पर्यायवाची नहीं है? जल्दी बताओ कौन सा विष्णु का पर्यायवाची नहीं है? तो उर्मी, उर्मी जो है ये विष्णु का पर्यायवाची नहीं है, यानी कि चौथा ऑप्शन आपका बिल्कुल करेक्ट है, ठीक है ना। तो उर्मी जो है ये विष्णु का पर्यायवाची नहीं है, ठीक है ना। नेक्स्ट क्वेश्चन से आपका सही वर्तनी आपको बताना है, जल्दी बताओ सही वर्तनी कौन सी है। इंपॉर्टेंट क्वेश्चंस, तो आपका जो सही आंसर हो जाएगा वह हो जाएगा प्राक कथन। ये पहला ऑप्शन जो है वो आपका बिल्कुल शुद्ध वर्तनी है, ठीक है ना। नेक्स्ट क्वेश्चन है आपका अस्पृश्यता की सही वर्तनी आपको बताना है। अस्पृश्यता की सही वर्तनी तो आराम से बता सकते हैं। अस्पृश्यता इस प्रकार से लिखा जाता है, दूसरा ऑप्शन आपका बिल्कुल करेक्ट है। निम्नलिखित में से कौन सा शब्द तत्सम है? तत्सम शब्द आपको बताना है, कौन सा शब्द तत्सम है? तो आपका सही आंसर क्या हो जाएगा दोस्तों? विस्मय। विस्मय शब्द जो है वो एक तत्सम शब्द है, यानी कि इस क्वेश्चन का कौन सा चौथा ऑप्शन जो है वो आपका बिल्कुल करेक्ट हो जाएगा। नेक्स्ट क्वेश्चन आपके सामने, अट्टालिका का तद्भव तद्भव बताइए। अट्टालिका का तद्भव, तो अट्टालिका का तद्भव क्या हो जाएगा? अटारी। चौथा ऑप्शन बिल्कुल करेक्ट। गड़बड़ घोटाला कौन सा शब्द है? गड़बड़ घोटाला ये कैसा शब्द है? तो ये जो शब्द है ये देशज शब्द है, बता चुका हूं। जिन शब्द की उत्पत्ति देश में होती है उनको देशज शब्द कहते हैं। गड़बड़ घोटाला, कटोरा, लोटा, ठीक है, खिड़की, ये सभी देशज शब्द कहलाते हैं। निम्नलिखित वाक्यों में से वाक्यांशों के लिए एक शब्द आपको बताना है। सबके समान अधिकार पर विश्वास, तो वाक्यांशों के लिए एक शब्द क्या होगा? तो आपका सही आंसर हो जाएगा समाजवाद, दूसरा ऑप्शन बिल्कुल करेक्ट। नेक्स्ट क्वेश्चन, रजोगुण वाला, उसको आप क्या कहेंगे? रजोगुण वालों के लिए आप क्या कहेंगे? तो आपका सही आंसर हो जाएगा राजसिक, यानी कि दूसरा ऑप्शन बिल्कुल करेक्ट। नेक्स्ट क्वेश्चन, रस बताना है। सिर पर बैठो काग, आंख दो खात निराकत, खींचत जीवी स्यार, अति ही आनंद और धारत। तो यहाँ पर कौन सा रस है? तो यहाँ पर आपका हो जाएगा बीभत्स रस, यानी कि दूसरा ऑप्शन बिल्कुल करेक्ट। नेक्स्ट क्वेश्चन, वीर तुम बड़े चलो, बस वीर शब्द से ही आप पहचान लोगे कि यहाँ पर कौन सा रस है, यहाँ पर वीर रस हो जाएगा। चौथा ऑप्शन आपका बिल्कुल करेक्ट है। नेक्स्ट क्वेश्चन, निम्नलिखित में से आपको अलंकार पहचानना है। फूले का सकल मही छाई, जनु बरसा, ऋतु प्रकट बढ़ाई। तो यहाँ पर कौन सा अलंकार होगा? यहाँ पर आपका उत्प्रेक्षा अलंकार होगा। कैसे पहचाना? ये जनु शब्द दिखा, इसी से पहचाना कि उत्प्रेक्षा अलंकार होगा। जनु जानो मनु मानो जहां शब्द आ जाए तो वहां उत्प्रेक्षा होता है। पहला ऑप्शन करेक्ट। कनक कनक तैसो गुनी, आपको बता चुका हूं, जब एक शब्द की आवृत्ति दो या दो से अधिक बार आए तो वहां पर यमक अलंकार होता है। दूसरा ऑप्शन आपका बिल्कुल करेक्ट। जैसे सजना है मुझे सजना के लिए, तीन बेर खाती है वो तीन बेर खाती थी, इन सभी में यमक अलंकार होगा। बाणभट्ट की आत्मकथा के रचनाकार कौन है? तो बाणभट्ट की आत्मकथा के रचनाकार हैं डॉक्टर हजारी प्रसाद द्विवेदी। पहला ही ऑप्शन आपका बिल्कुल करेक्ट है। कौन है दोस्तों? डॉक्टर हजारी प्रसाद द्विवेदी, पहला ऑप्शन करेक्ट। तमस के रचनाकार कौन है? जल्दी बताओ, तमस के रचनाकार कौन है? तो कौन हो जाएंगे तमस के रचनाकार? तो तमस के रचनाकार हैं आपका option number B Bhishma Sahni, दूसरा ऑप्शन करेक्ट हो जाएगा। निम्नलिखित में से कौन सी लोकोक्ति है? आसमान पर थूकना, ये तो मुहावरा है। गूगर का फूल, ये भी मुहावरा। कोड़ में खाज होना, ये भी मुहावरा।
उल्टा चोर कोतवाल को डांटे, ये एक लोकोक्ति है, दूसरा ऑप्शन बिल्कुल करेक्ट है। नेक्स्ट क्वेश्चन है आपके सामने, ना नौ मन तेल होगा ना राधा नाचेगी का भाव कैसा है? ना नौ मन तेल होगा ना राधा नाचेगी, तो ये जो आपका भाव है ना, ये ना पूरी होने वाली शर्त है, यानी कि चौथा ऑप्शन आपका बिल्कुल करेक्ट है। निम्नलिखित में से कौन सा वाक्य शुद्ध है? शुद्ध वाक्य आपको पहचानना है। एक आपकी अनाधिकारी चेष्टा है, ये पहला ऑप्शन। एक आपकी अनधिकारी, ये तो गलत है, दूसरा तो बिल्कुल ही गलत है। यह आपकी चेष्टा अनाधिकार है, तीसरा ऑप्शन हो सकता है कि बिल्कुल ठीक हो, ठीक है ना। और उसके बाद आपका यह चेष्टा आपका अनाधिकार है, तो चौथा भी आपका गलत है। अब पहले और तीसरे में से छांटना है, तो आपका जो सही आंसर होगा वो दूसरा ऑप्शन होगा। अनाधिकार का जो शुद्ध रूप होता है वो अनधिकार होता है, इस बात को ध्यान रखना, शुद्ध वर्तनी के अनुसार आपको बताना है, ठीक है ना। तो इसलिए मैं थोड़ा रुका था क्योंकि मुझे भी थोड़ा शक हुआ। तो दूसरा ऑप्शन बिल्कुल करेक्ट है क्योंकि ये बिल्कुल शुद्ध रूप में लिखा हुआ है, यह आपकी अनधिकार चेष्टा है, दूसरा ऑप्शन आपका बिल्कुल करेक्ट है। ये शुद्ध होता है और ये विशुद्ध मतलब अशुद्ध रूप है, ठीक है। नेक्स्ट क्वेश्चन वही आपको शुद्ध वाक्य छांटना है, इसमें भी क्वेश्चन नंबर थर्टी एट में। तो आपका सही आंसर क्या हो जाएगा, देख लीजिए, चारों ऑप्शंस में आपको दिखा दे रहा हूँ और अच्छे से दिखा दे रहा हूँ कि पूरा ऑप्शंस आपको दिख जाए, चौथा ऑप्शंस भी आपको पूरा दिख जाए, लियो या छोटा कर दे रहा हूँ तो और अच्छे से दिख जाएगा। उस समय चरखा चलाने भी, चरखा चलाना भी एक अनुशासन था। चौथा ऑप्शन आपका बिल्कुल करेक्ट है। कौन सा? चौथा ऑप्शन आपका बिल्कुल करेक्ट है। नेक्स्ट क्वेश्चन थर्टी नाइन और फोर्टी में वही करना है जो आप करते हुए आ रहे हैं। एक भाग को चार भागों में विभक्त कर दिया गया है, जिस भाग में गलती है वही भाग आपको छांटना है। अव्यवस्थित कामकाज को संभाल लेने से ही लाभ के प्रयास सार्थक सिद्ध होंगे। तो इसके किस पार्ट में गलती है? थर्टी नाइन के। तो देखो थर्टी नाइन के किसी भी पार्ट में गलती नहीं है, तो इसलिए चौथा ऑप्शन यहाँ पर करेक्ट होगा कि कोई त्रुटि नहीं। नेक्स्ट क्वेश्चन, क्वेश्चन नंबर फोर्टी, काम करती महिलाएं अधिक तनावग्रस्त होती हैं, इसके किस पार्ट में गलती है, जल्दी बताइए। तो इस क्वेश्चन का आंसर आप मुझे कमेंट बॉक्स में बताना कि काम करती महिलाएं अधिक तनावग्रस्त होती हैं, ठीक है। तो इसके किस पार्ट में गलती है, क्योंकि लास्ट क्वेश्चन है, तो इसका आंसर आप मुझे कमेंट बॉक्स में बताएंगे। अब दोस्तों आपके पास ज़्यादा टाइम नहीं बचा हुआ है, तैयारी पे लगे जाइए और आपको वीडियो अच्छी लगे तो वीडियो को लाइक और शेयर जरूर कर दीजिएगा। तो दोस्तों फिलहाल की वीडियो में सिर्फ इतना ही। अगर आपको वीडियो पसंद आए तो प्लीज़ दोस्तों वीडियो को लाइक कीजिए, शेयर कीजिए और साथ ही साथ हमारे चैनल को सब्सक्राइब करना ना भूलें, क्योंकि मैं रोजाना इसी तरह की वीडियोस आप लोगों के लिए लाता रहता हूँ। नमस्कार दोस्तों, जय हिंद, जय भारत।